Hello guys, I hope कि आप सब लोग घर पर सेफ है। तो हमारे आज के पोएम का टाइटल है No Men Are Foreign. Basically इस पोएम में छह स्टैंजास है। हम सबका Explaination एक एक करके समझेंगे। फर्स्ट स्टैंजा में पोएट कहते हैं, हम पीपल भले ही डिफरेंट कंट्री से बिलोंग करते हैं बट हम डिफरेंट नहीं हैं, हम सब लगभग एक ही है। बहुत से लोग एक दूसरे से आर्मी या मिलिट्री वेज में अपने कंट्री को प्रोटेक्ट करने के लिए फ़ाइट ज़रूर करते हैं, बट अगर उन पर से मिलिट्री फोर्सेस की जर्सी उतार दी जाए तो सब एक समान हो जाएंगे। हम सबकी लाइफस्टाइल लगभग सेम ही है, बस लाइफस्टाइल को जीने का तरीका चेंज हो गया है। हम पीपल्स को डिवाइड करने में इन स्टेट्स और कंट्रीज़ के बॉर्डर्स का हाथ है। अगर ये बॉर्डर्स नहीं बने होते तो शायद आज हम सब एक साथ मिलकर रह रहे होते। इसके अलावा अगर हमारी डेथ भी होती है तो हम इसी धरती माँ के गोद में दब जाएंगे। सेकेंड स्टैंजा में पोएट हमारी यूनिटी के बारे में बात करते हैं। वो ये कहते हैं, भले ही हमारी कंट्रीज़ और स्टेट्स डिवाइडेड हों बट हम यूज़ तो सनलाइट, वाटर और एयर का ही करते हैं। इनफैक्ट हम खाना भी एक ही टाइप का खाते हैं, चाहे वो वेज हो या नॉन वेज। जब तक हम लोग अपने कंट्री के बॉर्डर्स को प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं तब तक हमें लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट सब टाइम पे नसीब होता है। बट जब वॉर्स में जाते हैं तो हमारा जीना खाना मुश्किल हो जाता है। इनफैक्ट हम सब के एंसेस्टर्स भी एक जैसे ही थे। थर्ड स्टैंजा में पोएट कहते हैं, भले हमारे बीच कॉन्फ्लिक्ट्स चल रहे हों बट जितने भी लोग इस वर्ल्ड में सर्वाइव कर रहे हैं वो लोग सब एक टाइम सोने का काम तो करते ही हैं। सबके पास एनर्जी रिसोर्स अवेलेबल है। वो हम पे डिपेंड करता है कि हम उस एनर्जी का यूज़ किसी के भलाई के लिए करते हैं या हम उसका यूज़ किसी को हार्म पहुंचाने के लिए करते हैं। अगर हम सब प्यार से रहने लगे तो हमारे बीच कॉन्फ्लिक्ट्स का एंड हो जाएगा, चाहे जगह कोई भी हो। बट पुअर पीपल्स को उनके हिसाब से लाइफस्टाइल मिलती है और रिच पीपल्स को उनके हिसाब से लाइफस्टाइल मिलती है। चाहे हम फॉरेन में ही क्यों ना चले जाए, जीवन जीने का तरीका हर बंदे का सेम ही होता है। फोर्थ स्टैंजा में पोएट कहते हैं कि इस वर्ल्ड में ऐसे बहुत से लोग हैं जो एक दूसरे के बीच कुछ ना कुछ बातों का यूज़ करके कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट करते हैं और इसी वजह से हम सबके बीच में कई सारे डिफरेंसेस क्रिएट होते हैं और हम झगड़ा करना स्टार्ट कर देते हैं। बट अगर हम इन आइडियाज़ को डिनाई करते हैं तो हमारे बीच डिफरेंसेस होंगे ही नहीं। और आज हम जिन लोगों से कंट्री के बॉर्डर्स पे फाइट कर रहे हैं वो सब लोग हमारे ब्रदर्स बन जाएंगे। पोएट कहते हैं अगर हम किसी दूसरे पर्सन की जान लेते हैं तो हम पाप कर रहे हैं, इसलिए पोएट कहते हैं हम सब एक हैं। फिफ्थ स्टेंजा में पोएट कहते हैं वॉर से किसी का कोई फ़ायदा नहीं होता। इनफैक्ट हम अपने ही अर्थ को हार्म पहुंचा रहे होते हैं। इससे हमारे रिसोर्सेज तो डिप्लीट हो ही रहे हैं, साथ साथ जो रिसोर्सेज एट प्रेजेंट हमारे पास हैं वो भी ख़त्म होते जा रहे हैं। लास्ट स्टेंजा में पोएट कहते हैं जब वॉर्स के टाइम पे हम बॉम्ब्स और गन्स का यूज़ करते हैं तो उसके बाद जो भी धुआं उठता है वो धुआं ओजोन को अफेक्ट करता है और पूरी अर्थ जहरीली बनती जाती है। इससे पॉल्यूशन बढ़ रहा है। पोएट बोलते हैं हमारी गलतियों का परिणाम धरती माँ भुगत रही है। पोएट लास्ट में कहते हैं हमें अपने लोगों के साथ लड़ाई करना बंद करना होगा, हम सबको एक होना होगा, तभी हम इस वर्ल्ड में डिवाइडेड कंट्रीज़ को भी एक कर पाएंगे। तो गाइस I hope कि आपको Explaination समझ आ गया होगा। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई तो लाइक करो और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करो। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay home, stay safe, good bye.